क्षफटेस सुपक्राइब तर श्टार्ट है। प्लास्टेक भादेते अिक उतिक। प्लास्टेके मोरी है सबड़। डिंगी, ह drink, chloroplast, chromoplast, tap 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 tam tap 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 य।क दो डिंग क्कौर्वी तो उतिए क्छा आप बीज़० þेब्ग यह आपको बताये गाते हैं इसके बाद अब लोगों ने का पड़ा वेक्टियोल्स पड़ेते हैं वेक्टियोल्स भी कहा जाता है और का पड़ाता हम लोगों ने सेंट्रोजोम्स नहीं तारग का है किसका बना होता है सेंट् mensen का दो सेंट्रीोल्स से मिलके साश्यको बना बना रहे हैं इसके बाद हुआ हैं सेरो की बार स्रूमें तो आपको खुद से कर रहा है वो आप बन लेंगे कोई लिखत नहीं है अब आंगे बात करते हैं हम लोग इसकी सेंट डिवीजन यानि कोशी का व्यूहाचन की तो मैंने आपको बताया था जब स्पर्म यानि सुक्रानू प्लस ओवार या अंडाणू मिलते हैं मिलने के बाद इन כॉन सी प्रोसेश होती है परणिञाऑथ रटी लर्टष्यन या निसेशन की निसेटकूर्शन की प्रेफ या सथiddट let me Da Di dependent लोग निसेशन होता है तो इसके बाद शेम क्या बनता है कि मिसेशन हो जाएगा तो इन दोनों से एक नया सेल बनें जाइगोड, जाइगोड बनता है, जाइगोड क्या होता है, जाइगोड यानि एक सिंगल सेल है, यह क्या होती है, सिंगल सेल होती है, अब इसी सिंगल सेल से क्या होता है, फर्दर डिवीजन होता है, एक तो सिंगल सेल होती है, इस सिंगल सेल क्या होता ह होता है और इससे नई सेल्स बनती है तो जिस सेल के डिवीजन हो रहा होता है जिस कोशिका का बज़न हो रहा है उसे मात्र कोशिका या मदर सेल्स होते हैं या कभी-कभी पैरल सेल्स भी लिखते आता है और जो नए सेल्स बने हैं इनको वोनेंगे डॉटर सेल्स यानि पुत्री कुशिका उसे कोशिका है जिसका आगे विभाजन होता है विभाजन के बनती है पुत्री कुशिका बनती है अब यहीं पुत्री कुशिका भविश्य में और आगे अधिक विभाजित होगी further division होगा, तो क्या होगा, यह group of cells रन जाएगा, जिस ठीक है, और इस group of cells हो क्या बहुते है, tissue, tissue, then group of tissue, organs, यह क्या बनाता है, group of tissue हो जाएगा जब, इस हो क्या बहुते हैं, अम्रोग, फिर यही group of organs, group of organs बनेगा, यह लोग मिलके क्या बनातेंगे, यह लोग organ system बनातेंगे, जब यह कई सारे organ system मिल जाते हैं, हमारे body में, different type के organ system, respiratory system, circulatory system, nervous system, skeleton system, muscular system, यह धेल सारे system है हमारी body में, जो एक साथ मिलके क्या, कई सारे organ system मिलके body बनाते हैं, तब हमारी body क्या बनती है, group of organ system, अंग तंत्रों के सामों को क्या करा जाता है, body, यह नि शरीर हमारा बनेगा, यहाद है कोई सामस्या, यही पूरी process follow पराने के लिए खमकान से सार्ट करते हैं, cell से सार करेंगे, cell का division होगा, जिस cell का division हो रहा वो parent cell है, जो नई cells बन रही है, वो है daughter cells, इसको note कर लो फिर आगी बठाते है process, कुछ इतना उन लोगों ने कर लिया, अब इसकी बात करते है, cell division के process की, तो cell division कितने type की होती है, पहली बात की है, तो cell division basically two type की होती है, एक होती है mitosis और दूरसी होती है meiosis, जस्सित्व की अई चोचिगार इवालत के लिक सास्ट्वीब का की बागी है, जो चिवद्द। और कॉद्टर्वाद ऌटर्वार्वाद्ध्ष से पहता है और लोगों जिस्ट्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद़् योफ नेक्षफिए, पहला के है? माइट्रोसिस यानि संसूत्री दूसरा है मियोसिस इसको गोलते हैं अर्ध सूत्री एक होता है संसूत्री विवाजन एक होता है अर्ध सूत्री विवाजन अच्या इससे पहले और एक वात या रखना एक कुसल और होता है जब किसी सेल का डिवीजन ना हो रहा हो ना उसमें निपिजन्स डिवीजन हो रहा हो ना उसके साइटोप्लास्म का डिवीजन हो रहा हो तो उसको बोलते हैं A-Mitosis A-Mitosis वह प्रक्रिया है जिसमें कोशिका में किसी भी प्रकार का विवाजन नहीं होता है जब किसी बेदीजन A-Mitosis में किसी भी प्रकार की कोशिका का विबारन नहीं होता है और इसका example हम तो जामते हैं क्या? bacteria यह क्या आपते हैं? यह पूरी की पूरी body इसी होती है? single cell होती है तो इसमें किसी प्रकार का विवाजन नहीं होता है और ऐसे विवाजन को या division को क्या बहते हैं? amyotosis अब इसके बाद बात करते हैं amyotosis और mucis समसुत्री और अगसुत्री amyotosis की बात करें इसमें जो cell होगी इस cell में suppose that कितने क्रोमोजोम्स हैं? चाँ दो प्रोमोजोम है तो इससे जो cells बनेगी उनमें भी same number of क्रोमोजोम्स same number of क्रोमोजोम्स होते हैं और एक cell से जो cells ही बन बात हों ठीक है? तो इस division में क्या बोलते हैं? equal cell division एक तो इसको बोल सकते क्यों इसमें क्रोमोजोम्स का नम्बर क्या है? equal है और इसको एग नाम बाद रहते हैं कितनी cells बनी हैं एक cell से? दो दो cell बनी है जिसको two end cell division भी बोल दिया रहता है दो end पोर्षी का बाद रहते हैं और कैसे बोलते हैं? equal cell division कोई रहते हैं अब यहीं देखो कि नियोसिस में नियोसिस में क्या होता है? एक कोशिका है जिसमें चार क्रोमोजोम्स हैं अब इसमें एक कोशिका से चार क्या बनेंगे? चार से कोशिका हैं बनेगी इसमें जो प्रोमोजोम्स हैं वह उसे एक एक प्रोमोजोम्स हैं वह से एक प्रोमोजोम्स हैं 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 एक प्रोमो तो इसको हाफ सेट डिविजन बोलते हैं हाफ सेट डिविजन पर कितने सेट बने इसे चार सेट बने हैं जिसको 4N सेट डिविजन भी तहार जाता है बोलती कर जाता है? इसाफ है में चाहर को तो आल गाता है और इसको 1 कस ऑपकूल भार जाते हैं अरह आह जोड़ें जिसको आईदेंटिकल सेट डिविजन भी प्लेद कुछए एग कैसा कोशी क er बाई और इस वाल एक हूँ लोग नॉन आइंटिकल सेटिवीजन बहु सकते हैं आइजन आउन संदिवीजन यह माइटोसिस में और नॉन आइजनिटिकल सेटिवीजन मियोसिस में अब इसके बाद हम आंगे बात करें तो शेली वीजन में कल आप लोगों ने कल या पर्से।250 पहले प्रोजों पढ़ेते। प्रोजों्स आपने तें ठीर क्रोजों परेतें। क् छोजों- सपयर। कितने राहीत केते हैं अच्छा। क्रोजों मद्यक्न抗्रोजों करेतें। बताया थे। एक aerozoom autosome में का होता था ? कुरे vise pair as it is transfer rod vise pair और वही vise pair का होता है और continue और aerozoom में का होता था ? sex undermining इन में से कोई एक सेली जा रहा था इसमें आधा जा रहा ना यह आधा जा रहा है और इसमें पूरे की पूरे हो जा रहे हैं तो डैट विंज ऑर्टोजोम में क्या होता है माइडोसिस च्जा, इक है जिन सेल्स में ओर्टोजोन प्लोमोसोम होते हैं उनको बोलते हैं सोमे्टिक सेल्स तो या तो अन्हों है सोमेटिक सेल्स या इनको काईक कोशिका लेक आ01 बोला जाता है जिन कोशिकाओं में और दो जोन पुर्शोत होते हैं उनको काई कोशिका कहा जाता है और इनमें क्या होता है संसुत्री कोशिका भी वाजन होता है संसुत्री मतलब माइटोसिस होता है इनमें कहा होगा संसुत्री कोशिका भी वाजन होता है किसमें सोमेटिक सेल्स में इनी काई आता है सोमेटिक सेल्स अब इसके बाद यह ऐलोजूम की बात करें तो यह कौन सी सेल्स होती है ऐलोजूम और ऐलोजूम में हम इसी बात करते है तो यानि प्रजणन कोशिका की वाचा है आप प्रजणन कोशिका में जाते हैं एलाजोम होते हैं तो वह कहते हैं लीजन करते हैं तो प्रजणनकोशिका में जो प्रक्रिया ह ότι इसे मुलते हैं मि और आरद सुत्री कोशिका liquid तो सॉमेटिक सेल में कौन सा होता है माइडोसिस या संसूत्री गैमीट शेल में मियोसिस या अल्ग सूत्री क्योंकि उसमें का होता है हाफ्स क्रोम्जोमी ट्रांस्पर होता है यहां पर कोई देख जिसको नोट कर लो अब हम लोग देखेंगे माइडोसिस और मियोसिस का पूर्सिस कैसे होता है तो सब्सक्राइड है यहां डालो माइडोसिस या संसूत्री गैमीट तो सब्सक्राइड होता है इसमें एक प्रोसिस की लंबी सी चैन होती है तो जिसमें सबसे पहले दो फेस की हम बात करते हैं इंटर फेस अब दूसरा होता है एंटर फेस ठीक है जो इंटर फेस होता है एक सेंड डिजिजन में लग्मक 24 गंटे लगते हैं 24 गंटे लगते हैं 24 गंटे लगते हैं उसी को इंटर फेस करता है सुनो एक सेंड डिजिजन में 14 गंटे लखते हैं जिसमें सिर्ग 30-00 गंटे वहीं असिर्ठ इंटरफ्स करопर 13 आज को में लेता है इंटरफ्स डेदा है इंटरफ्स क्या है? 2 सेल्ल-डीजनrou के बीच की टाइम है यह यह के लो जब सेल्ल डीजन ओना है तो उससे मैंने जो preparation करता है, वो किस कहां पी और होती है, वो interface में होती है, preparation of stand division takes place in interface. तो क्या कोशी का विबारिन तयारी कहां होती है, interface में होती है. और क्या है, यह कोशी का विभाजन के बीच के समय का अंत्राल है, it is the time duration between the two cell divisions, वही cell division उगा, उसके बाद cell division के बीच के भी आज़ में rest चाहिए उसको, rest चाहिए उसको, rest चाहिए कितना time लगेगा, वो interface बताता है, interface में कितना time है, 23 hours, बाकी बचे हुए, एक गंटे में M phase होता है, और M phase है बहिया, कई सारे steps हैं, जिनको बोलते क्या, प्रो फेस, मेटा फेस, एना फेस, टेलियो फेस, और साइटो काइनेसिस, प्रीज असब किसमें आता है, यह स्वम मिलके, M phase में आता है, अब दो, प्रो फेस में क्या होता है, आपकी यह सेल है, पहले तो interface में थैयारी होगे, जैसे ही प्रो फेस में आऊगे, प्रो फेस में तो आपकी nuclear membrane है, वो nuclear membrane दिखना disappear होगे, टूपने लगेगी, इनिशेली क्या होगा, nuclear membrane तूटना स्टार्ट होगी, और इसके बाद थोड़े सेनल बाद nuclear membrane गायर हो जाएगी, लगवर्ट बहुत जरा जरा सी बचेएगी ऐसे प्रो फेस, नुक्लियर membrane क्या हो जाएगी, गायब हो जाएगी, यह का है, इनिशेल प्रोफेस, नहीं सुर्वाति प्रोफेस, और जब nuclear membrane पूरी तरीके से गायब हो जाएगी, तो इसको होते हैं, लेट प्रोफेस, क्या बहुत आता है इसको, लेट प्रोफेस, इसको नोट पर बाकी फूरे टाइग गाया हो जो जाएगी, तो पहला तेस क्या आता, प्रोफेस, जहाँ पर nuclear membrane break होना start हो गिया है, breaking of nuclear membrane starts, यहाँ क्या nuclear membrane की breaking start हो गी, और फिर इसके बाद, disappear हो जाएगी, यहाँ पर गाया हो जाएगी, लगबर disappear हो जाएगी, यह क्या बात करते हैं, लेट प्रोफेस में, nuclear membrane disappears, जैसी nuclear membrane disappears होगी, तो इस body में क्या होता है, हमने क्या होता है, और cell division के समय एची दिखाई देनी होती, दिखाई देना सुपर होती, उसे क्या बहते हैं, chromosomes, chromosomes कम दिखाई देते हैं, सेंट division के समय दिखाई देते हैं, बाकी आपको, पोलिष भी गाले नहीं दिखाई देंगे Türk ही ऌने लिए और गयुतर कुछ भी नहीं दिखाई देता है कि मैं देखाले का क्रोमोजोम दिखाई जलते हैं यज़ ल्कॉत जाती है तब इसंडम्हकिलेमद निव्यवर्वीट किसे मेटारले में Metaphase में का हुता है आप को मैंने बताया है centrosome होते हैं centrosome क्या करते है centrosome यही जो외zorm से है इनमें contraction पैदा करते है क्या पहले होओगे contraction और यहीpa centrosome क्या करते है separate करते है कि यह ऐसे जुड़े होते हैं अलगी सेंट्रोजों करते हैं कॉंट्रेक्शन पहला करते हैं इसमें क्रोमोजों में और इतको सेप्रेट करते हैं तो यह क्या मेटाफेज में सेप्रेशन ऑफ क्रोमोजों तेक्स प्लेस गुर्ण सुत्रों का प्रत्रकी करण कहां पहोता है मेटाफेज में तीक है गुर्ण सुत्रों का प्रत्रकी करण प्रारम हो जाता है जब सेप्रेट हो जाएंगे सेप्रेशन होने के बाद अब यह कौफ देंगा एनाफेस नहीं जिए स्टर बनाएंगे सेप्रेट हो जिया जिकाता है कि यहां पुर्ण साथ भर सिप्रेशन ऑफ फिर इसके बाद अग्डा फेस आता है तेलियो फेस और तेलियो फेस में कहता है, इनमें विभाजन शुरू हो जाता है लास्ट इस्टेप होता है, वो क्या है, साइटो तेलियो फेस में विभाजन शुरू हो जाता है किसमें विभाजन शुरू हो जाता है अलग है अलग है अलग है अब आपका क्रोमोजोम दिखना बंद हो जाएंगे, बाकी बॉड़ी पार्ट्स दिखने लगेंगे, यहां पे क्रोमोजोम दिखना बंद हो जाएंगे, यहां पे क्रोमोजोम दिखना बंद हो जाएंगे, यहां पे क्रोमोजोम दिखना बंद हो जाएंगे, यहां पे क्रोम पार्ट में डिवाडिविशन हो जाता है तो इसे कट नहीं है यह फूरी प्रोसेस दिए किसकी माइटोसेस की तो क्या हुआ सबसे पहले प्रोफेस जिसमें क्या हुआ निक्लियर मेंब्रेन यानि केंडर जिल्ली गया हो गई तिर्फ मेटाफेस जहांपे क्या हुआ गुर्शूत्रों का प्रथकी करण हुआ यानि सेपरेशन ओफ प्रोमोजोम हुआ इसके बाद एनाफेस यहांपे क्या हुआ पोलराइजेशन ओफ प्रोमोजोम्स यहांपे लेशक्ते हो क्या पोलराइजेशन ओफ तरह प्रोमोसोम थे पर एफ ड़न- ऑणिर सर्ट-वसauen के परेंगें अब ये ओलल्स कि तरफ चलेगे। निन तरी थेलियो फेस में क्या हो रहा है ? division March 16 और बाकी body organ यहिए णिन सत्त बंदू गया है कि इसके बाद किंगा होता है साइटो काइडिस दैट इस कोशिका विभाजन अब इस अब इन्टरफेस को छोड़ के सबसे ज्यादा टाइम लगता है प्रोफेस में कि आफ्टरफेस मैक्सिमम टाइम ना लगता है प्रोफेस में और मिनिममम टाइम लगता है साइटो काइडिसेज में कोई तक यहां तक कोई डाउट में बना वे इसको वे जो लेट प्रोफेस कोगा है